हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rohini classes में। तो आज हम क्लास सेवेंथ की NCERT SCIENCE CLASS-7/CHAPTER-9 का मृदा चैप्टर देखने जा रहे हैं। मृदा यानी कि मिट्टी, और मिट्टी से I hope जो है सभी हमारे भारतवासी देशवासी जो है वाकिफ होंगे। मिट्टी को क्या, मिट्टी को जो है मनुष्य अनादिकाल से जानता है। जिस धरती में हम निवास करते हैं, जिस धरती पर हम हल चलाते हैं, खेत होते हैं जिसमें हम जो है फसलें उगाते हैं और घर जिसमें हम रहते हैं, वे सभी हमें मिट्टी की याद दिलाते हैं। लेकिन मिट्टी के संबंध में हमारा ज्ञान इतना ही नहीं होना चाहिए। हमारा ज्ञान जो है ना वो न के बराबर है। और हम सभी जानते हैं कि अनाज और फल मिट्टी में उपजाते हैं और उपज जो है खाद्य और उर्वरकों के प्रयोग से बढ़ाई जाती है। लेकिन मिट्टी के अन्य विशेषताओं के बारे में जिन जिनसे जो है हम सड़क, भवन, ठीक है, रनवे, बांध का निर्माण करते हैं, तो हमारा ज्ञान जो है इस रेफरेंस में बहुत कम है। तो मिट्टी के व्यवहार को भली प्रकार के से समझने के लिए मिट्टी के रासायनिक और भौतिक संगठन का ज्ञान आवश्यक है। किन किन प्रकार के मिट्टी में कौन कौन से उत्पादक तत्व बोने चाहिए वो चीज़ आवश्यकता है, ठीक है। तो आज हम डिटेल वे में मिट्टी का यानी कि मृदा का अध्ययन करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो मिट्टी यानी कि मृदा यानी कि SOIL, SOIL जो है सबसे महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों में से एक है। क्या आप बिना मृदा के अपने जीवन की कल्पना कर सकते हैं? मैं तो नहीं कर सकती। अगर आप कर सकते हैं तो आप इसका रीज़न जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें। मृदा है तो क्या है? फसलें हैं। फसलें हैं तो अनाज है, अनाज है तो हम हैं, ठीक है, अनाज ही तो हम खा के जीवित है ना। तो इसलिए मृदा जो है हमारी लाइफ का बहुत इम्पॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। ये जो है पादपों की जड़ों को दृढ़ता से थामे रखकर उन्हें जल और पोषक तत्वों की आपूर्ति करके उनकी वृद्धि में सहायता करती है। और ये जो है ना अनेक जीवों का क्या है, आवास स्थल है, घर है। कृषि के लिए जो है मृदा अनिवार्य है, ठीक है। कृषि जो है हम सभी को भोजन, कपड़ा, आश्रय प्रदान करते हैं, ठीक है। इसलिए मृदा जो है ना, मिट्टी जो है हमारे जीवन का अभिन्न भाग है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो मान लीजिए ये पृथ्वी है, तो पृथ्वी के ऊपरी सतह में जो है मोटे, मध्यम, बारीक, कार्बनिक और अकार्बनिक मिश्रित कणों को क्या कहा जाता है? मृदा कहा जाता है। और ऊपरी सतह पर से ना मिट्टी हटाने पर जो है चट्टानें पाई जाती हैं। कभी-कभी थोड़ी गहराई पर ही चट्टान मिल जाती है, ठीक है। मिट्टी का अध्ययन जिस विज्ञान के तहत कहते हैं, करते हैं, उसे कहते हैं मृदा विज्ञान यानी कि पेडोलॉजी।
और कई बार ये एग्जाम में पूछा भी जा चुका है कि जो है पेडोलॉजी के अंतर्गत हम किस चीज़ का अध्ययन करते हैं, तो हम किसका अध्ययन करते हैं? मृदा का। किसका अध्ययन करते हैं? मृदा का। ठीक है, ये आप सबको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, मृदा जीवन से भरपूर है। वर्षा ऋतु में एक दिन पहेली और बूझो ने मृदा में से एक केचुओं को बाहर आते हुए देखा। पहेली ने सोचा कि क्या मृदा के अंदर और भी जीव रहते हैं। अब आइए हम जो है इसके एक क्रियाकलाप के माध्यम से पता लगाते हैं। अब देखिए, विभिन्न स्थानों से मृदा के कुछ नमूने एकत्र कीजिए और उनको जो है ध्यानपूर्वक देखिए। और इसके लिए आप हैंड लेंस यानी कि आवर्धक लेंस का भी उपयोग कर सकते हैं। प्रत्येक नमूने को ध्यानपूर्वक निरीक्षण करके अपने प्रेक्षणों में लिखिए। ठीक है, ये तो प्रयोग बच्चों के लिए दिया हुआ है। हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ दी, दी हुई है, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि पॉलीथीन, पॉलीथीन की थैलियाँ हो गई, प्लास्टिक हो गई, ठीक है, तो ये जो है ना मृदा को क्या करते हैं, प्रदूषित करते हैं। ये जो है मृदा में रहने वाले जीवों को भी हानि पहुंचाते हैं और इसलिए ना पॉलीथीन की थैलियों और प्लास्टिक की वस्तुओं के उपयोग पर प्रतिबंध की मांग जो है की जा रही है कई कई सालों से। और अनेक प्रकार के अपशिष्ट पदार्थ, रसायन, पीड़कनाशी मृदा को प्रदूषित करते हैं, है ना। और ऐसे अपशिष्ट पदार्थों और रसायनों को ना मृदा में निर्मुक्त करने से पहले उन्हें उपचारित किया जाना चाहिए, ठीक है। और पीड़कनाशियों का उपयोग कम से कम होना चाहिए, इससे जो है मृदा की उर्वरा शक्ति जो है घट जाती है अगर ज़्यादा से ज़्यादा आप कीटनाशी, पीड़कनाशी का प्रयोग करेंगे, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं मृदा परिच्छेदिका यानी कि मृदा की विभिन्न परतों के बारे में अब हम जो है ज्ञान लेते हैं। तो देखिए, मृदा की अनेक परतें बनी होती हैं। हम एक क्रियाकलाप के माध्यम से ये समझने का प्रयास करेंगे कि किस प्रकार, किस प्रकार ये परतें जो होती हैं जो है व्यवस्थित रहती हैं। अब आइए क्रियाकलाप। थोड़ी सी मिट्टी लीजिए, ढेलों को अपने हाथ से तोड़कर उसका चूर्ण बना लीजिए। अब तीन चौथाई जल से भरा एक कांच का ग्लास लीजिए और उसमें जो है मुट्ठी भर मिट्टी जो है मिला दीजिए और इसे किसी छड़ से अच्छी तरह हिलाइए जिससे मृदा पानी में मिल जाए। और अब इसे कुछ देर के लिए ऐसे ही रखे रहने दीजिए। कुछ समय बाद ग्लास के पानी को देखिए और निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। अब ये देखिए, थोड़ा सा मैं छोटा कर दूं ग्लास अगर, तो आपको भली भांति दिखाई देगा। अब ये देखिए, सबसे मिट्टी के सबसे ऊपरी पार्ट में क्या होता है, ह्यूमस होता है, ठीक है। और इसी में जो है वृक्ष पौधे लगे हुए होते हैं। इसके नीचे के पोर्शन में जो है जल होता है। इसके बाद जो होता है मृत्तिका होती है, जो बालू से थोड़े बड़े, सॉरी मिट्टी से थोड़े बड़े कण होते हैं, ठीक है। और मृत्तिका से थोड़े बड़े कण होते हैं बालू के, और बालू से थोड़े बड़े कण होते हैं बजरी के। तो ये जो है मृदा की परतें हैं। अब क्वेश्चन ये रेज हो रहा है कि क्या आपको कांच के गिलास में विभिन्न आमाप के कणों की परतें दिखाई देती हैं? तो बिल्कुल साफ-साफ दिखाई दे रही हैं, ठीक है। क्या जल में कुछ मृत और सड़ी गली पत्तियों के टुकड़े और जंतु अवशेष तैरते दिखाई दे रहे हैं? बिल्कुल दिखाई दे रहे हैं। तो जो मृदा में उपस्थित सड़े गले जैव पदार्थ हैं उन्हें क्या कहते हैं? ह्यूमस कहते हैं। और ये जो है ऑर्गेनिक उर्वरक का काम करते हैं, ठीक है। आप शायद जानते होंगे कि पवन, जल और जलवायु की क्रिया से जो है चट्टानों के टूटने पर किसका निर्माण होता है? मिट्टी का निर्माण होता है। और ये जो है ना, ये जो प्रोसेस है, ये जो प्रक्रम है, इसे कहा जाता है अपक्षय। क्या कहा जाता है? अपक्षय। यानी कि किसी मृदा की प्रकृति जो है उन शैलों पर निर्भर करती है जिनसे इसका निर्माण हुआ है, और यह जो है उन वनस्पतियों की किस्मों पर भी डिपेंड करती है जो इनमें उगते हैं। अब आपको मैं बताऊं थोड़ा सा, जो है नदियों के किनारे देखे होंगे आपने, ठीक है। मान लीजिए ये नदियों के किनारे हैं, तो पानी के बहाव होता ही रहता है, तो पानी के बहाव से आती हैं क्या? मिट्टी। मिट्टी आती है जिसको कहते हैं कछार मिट्टी। क्या कहते हैं? कछार मिट्टी। कछारी मिट्टी कहते हैं ना कि पानी के बहाव के साथ आई हुई है, तो खोदने पर इसमें जो है चट्टान नहीं मिलती, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। और जब सूक्ष्मदर्शी के माध्यम से आप मिट्टी को देखेंगे ना, तो आपको जो है ऐसे ही बजरी, मृत्तिका, ये सारी चीज़ें जो है वो दिखाई देंगी। आगे बढ़ते हैं। तो मृदा की जो है विभिन्न, ध्यान रखेंगे, विभिन्न परतों से गुजरती हुई ऊर्ध्वकाट जो है क्या कहलाती है? मृदा परिच्छेदिका। और प्रत्येक परत जो है ना स्पर्श, रंग, गहराई और रासायनिक संगठन में भिन्न भिन्न होती हैं। और ये परतें जो हैं क्या होती हैं? संस्तर स्थितियां कहलाती हैं। अब ये देखिए, सबसे ऊपर की जहाँ जड़ भी है और पौधे भी हैं, ये कहाँ है? ये ए संस्तर स्थिति है। अभी मैं आपको इसके बारे में डिटेलिंग में भी बताऊंगी। फिर ये बी संस्तर स्थिति है, फिर ये सी संस्तर स्थिति है, और ये जो है आधार शैलें हैं, यानी कि चट्टाने हैं, ठीक है। देखिए, ये तो जानी हुई बात है कि जिस मिट्टी पर, ध्यान रखेंगे, जिस मिट्टी पर प्राकृतिक क्रियाएं होती हैं, जल का प्रपात, वायु और सूर्य का किरण जो है आता रहता है, और वो जो है कुछ वर्षों में ऐसा रूप धारण कर लेती है ना कि जिससे जो है उसके नीचे के भिन्न रूप, रंग और गुण वाली मिट्टियों के बहुत से संस्तर बन जाते हैं। और यदि हम ना मिट्टी की ऊपरी सतह यानी कि लगभग लगभग बात कर लेंगे 10 से 12 फुट के बारे में बात करें और गड्ढा खोदे तो मिट्टी के पार्ट्स का अवलोकन करेंगे हम, तो हमें जो है ना नियमित रूप से भिन्न रूप रंग की जो है रचना दिखाई देगी, ठीक है, दूसरे स्तर की मिलती जाएगी, ठीक है, जैसे ए बी सी फिर आधार, है ना। तो वैज्ञानिकों जो है ए बी और सी तीनों ही स्तर जो है प्रधान स्तर माने हैं और जो है जल मिट्टी के जो है ऊपरी संस्तर पर से होते हुए ना बहुत से रासायनिक द्रवों को लेते हुए नीचे के संस्तर में पहुंच जाता है, ठीक है। और वहाँ ना मिट्टी के साथ मिलकर अनेक रासायनिक क्रियाओं के द्वारा मिट्टी के रंग रूप को बदल देता है और इस तरह ना ऊपर के द्रव्य जो है नीचे आकर संस्तर में जमा हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हम जो है सामान्यतः मृदा की सबसे ऊपरी परत को देखते हैं, देखते हैं ना, और उसके नीचे वाली परतों को नहीं देख पाते। और यदि हम हाल ही में खोदी गई जो है खाई के पार्ट्स को देखें तो हमें जो है मृदा की भीतरी परतें भी दिखाई देंगी और ऐसी स्थिति में ना हम उस स्थान के मृदा परिच्छेदिका का प्रेक्षण कर सकते हैं। तो जो है क्या कहते हैं कि मृदा परिच्छेदिका को कुएं की खुदाई करते समय, कुएं की खुदाई करते हैं तो बहुत नीचे तक जाते हैं लेवल, है ना, तो कुएं की खुदाई करते समय या फिर कह लीजिए किसी इमारत की नींव खोदते समय भी देखा जा सकता है, ठीक है। इसे पहाड़ों पर, सड़कों के किनारे, नदियों के खड़े किनारे पर भी देखा जा सकता है। अच्छा, सबसे पहले अब हम बात करेंगे सबसे ऊपर का संस्तर, यानी कि ऊपरी संस्तर के बारे में अगर बात करूं, असंस्तर के बारे में बात करूं, तो जिसमें से जल द्वारा, ध्यान रखेंगे, जल द्वारा विलयन होकर द्रव्य जो है नीचे की ओर, ध्यान रखेंगे, द्रव्य जो है नीचे की ओर जाते हैं और अवक्षेपण क्रिया द्वारा जो है नीचे के संस्तर में जमा हो जाते हैं और इस ऊपरी संस्तर को कहते हैं हम असंस्तर, यानी कि ये सबसे ऊपरी संस्तर है जिसमें हम पौधे लगाते हैं। बात करेंगे अब दूसरे संस्तर की, ठीक है, जो अ से नीचे ब रहता है, तो इसमें जो है, इसमें जो है क्रिया द्वारा द्रव्य आकर जमा हो जाते हैं और ये हुआ बी संस्तर। तीसरे संस्तर में जो है जिसमें ऊपर की मिट्टी बनती है, इसे जो है सी संस्तर यानी कि पेरेंट हॉरिजॉन भी कहा जाता है इस, इसको। इसके नाम इसलिए सार्थक है कि इसी संस्तर से ना ऊपर वाली मिट्टी की उत्पत्ति हुई है, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो समृद्ध होती है और ह्यूमस मृदा को उर्वर बनाता है ह्यूमस, ठीक है। और क्या होता है, पादपों को पोषण प्रदान करता है। और ये जो परत है ना सामान्यतः मृदु, संरंध्र और अधिक जल को धारण करने वाली होती है और ये होती है शीर्ष मृदा, जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ। तो शीर्ष मृदा जो है कृमियों, कृंतकों, छछूंदरों, भृंगुओं जैसे अनेक जीवों का आश्रय स्थल है, ठीक है। और छोटे पादपों की जड़ें ना पूरी तरीके से शीर्ष मृदा में ही रहती है, बहुत नीचे तक नहीं जाती हैं, ठीक है। तो शीर्ष मृदा के नीचे की परत में ह्यूमस कम होता है, सबसे ऊपरी परत में ह्यूमस ज़्यादा होता है और इसके जस्ट नीचे आएंगे तो ह्यूमस कम होता जाता है, कम होता जाता है, सबसे नीचे के संस्तर में ख़त्म ही हो जाता है, ठीक है। लेकिन खनिज अधिक होते हैं, तो ये बात ध्यान रखेंगे, पहले संस्तर में ह्यूमस अधिक होता है, दूसरे संस्तर में खनिज अधिक होता है, ठीक है। और ये परत जो है ना, जो होती है ना, सामान्यतः अधिक कठोर और अधिक संहत यानी कि धनी होती है और बी संस्तर स्थिति और मध्य परत जो है ये कहलाती है। तीसरी परत की बात करूँ, सबसे ऊपर ए, फिर बी, फिर सी, सी के बारे में बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तीसरी परत सी संस्तर स्थिति कहलाती है, जो कि दरारों और विद्रोह युक्त शैलों से, छोटे ढेलों से बनी होती है, ठीक है। और इस परत के नीचे ना आधार शैल होता है जो कठोर होता है और इसे जो है फावड़े से खोदना भी कठिन होता है, यानी कि मिट्टी के विभिन्न प्रकार के कण होते हैं, ठीक है। इनमें जो औसतन न्यून मात्रा के कण हैं वे ही मिट्टी की उर्वरा शक्ति को बनाए रखने के लिए आवश्यक है, ठीक है। और इनके कारण ना मृदा की मृदुकण रचना यानी कि क्रम्ब स्ट्रक्चर जो है उत्पत्ति होती है इसकी, और इस रचना के द्वारा ही मिट्टी में जल का अवशोषण जो का जो क्रिया होता है ना ये बढ़ जाता है और पौधों के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है और खाद्य पदार्थ भी अवशोषित करती है मिट्टी, ठीक है। तो मिट्टी के भौतिक गुण जो है ना, मिट्टी की संरचना, जलवायु, मिट्टी में स्थित उष्मा, ठीक है, खनिज पदार्थों पे डिपेंडेंट होती है, ठीक है। यानी कि मिट्टी के कण जो है भिन्न भिन्न आकार के, प्रकार के, कोई बड़े तो कोई छोटे और कोई जो है बहुत ज़्यादा छोटे यानी कि बहुत सूक्ष्म होते हैं, ठीक है। तो बड़े आकार के कण जो है छोटे छोटे पत्थरों के टुकड़े होते हैं और जैसे जैसे इन पर प्राकृतिक जो है क्रियाएं होती रहेंगी ना, तो जो बड़े टुकड़े हैं क्या होते जाएंगे, छोटे होते जाएंगे और एंड में जो है बालू, सिल्ट, चिकनी मिट्टी, दोमट मिट्टी के जो है आकार ले लेते हैं। और मिट्टी के बड़े आकार के कण जो है अधिकांशतः बलुई मिट्टी में पाए जाते हैं। किस में पाए जाते हैं? बलुई मिट्टी में पाए जाते हैं। और छोटे आकार के कण जो है मटियार मिट्टी में मिलते हैं, ठीक है। देखते नहीं है मटियार की मिट्टी देते तो एक दूसरे से जकड़ी हुई होती है, छोटे छोटे कण होते हैं और इन्हीं दोनों आकार के कणों के मिश्रण से ना भिन्न भिन्न प्रकार की मिट्टियां बनी होती हैं। उनके भिन्न भिन्न भौतिक गुण हुआ करते हैं। मिट्टी में स्थित भौतिक गुणों के कृषि विज्ञान के अंदर जो है बहुत गहरा प्रभाव है और अगले पार्ट में हम इन्हीं इन्हीं मिट्टियों के प्रकार को हम देखेंगे। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। और अगर आप ये सोचते हैं कि ये चैनल बेनिफिशियल नहीं है, मुझे इससे कुछ नहीं मिलना, तो आप बात मानिए, एक बार वो कहते हैं ना, पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो। तो आप देखिए वीडियो, पढ़िए, समझिए। I hope आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा। मैं अपनी पूरी जान झोंक देती हूँ पढ़ाने में, ठीक है। अभी मेरे पास उतनी फैसिलिटी नहीं अवेलेबल है तो मैं जो है पीडीएफ के माध्यम से ही पढ़ा रही हूँ। आगे आने वाले टाइम में अगर आप लोग का सपोर्ट रहा तो मैं जो है बोर्ड में भी पढ़ाऊँगी, ठीक है। लेकिन उसके लिए मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। सपोर्ट कैसा कि आप वीडियो देखिए और शेयर करिए अपने दोस्तों में। तो चलिए यही मैं अलविदा कहती हूँ और कल जो है हम मिट्टी के प्रकार देखेंगे। और गाइस बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you very much.